गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, हाउ आर यू। हम समझते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत खुश होंगे। आज की वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं Salt के बारे में। हम एक्सप्लेन करेंगे कि what is salt, salt क्या होते हैं, Salt की डिफिनीशंस क्या है, Salt कितने प्रकार के होते हैं और क्या-क्या आपके एग्जामिनेशन में आते हैं। आप UP board, CBSE board, ICSE board, चाहे जो भी बोर्ड से हो, यही क्वेश्चन हर किसी के बोर्ड में आता है। बस होता क्या है कि लैंग्वेज चेंज हो सकता है। तो हम स्टार्ट करते हैं Salt के बारे में। क्या होते हैं salt? Those compound which contain acidic radicals and basic radicals both are called salt. यानी कि वे कंपाउंड, क्या वे कंपाउंड जिनके अंदर एसिडिक रेडिकल भी हो और बेसिक रेडिकल भी हो, दोनों हो, एसिडिक रेडिकल भी हो एक ही कंपाउंड में और बेसिक रेडिकल भी हो, उनको क्या कहा जाता है? Salt कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Salt कहा जाता है। अब इसको हम बताएं नेक्स्ट क्या होता है। Salt are produce by the neutralisation reaction of acid and base. क्या Salt बनता कैसे है? Salt बनता कैसे है? Salt एसिड और बेस के न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन से बनता है। Salt are produced. इसके पहले हम आपको बताए थे जब एसिड बेस का रिएक्शन बता रहे थे तब आपको बताए थे कि जब एसिड बेस के साथ रिएक्शन करता है तो क्या बनता है? न्यूट्रल सॉल्यूशन बनता है। क्या बनता है? Neutral solution. तो यहाँ पर आप देखिए, salt are prepared by the neutralisation reactions. क्या न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन से Salt बनते हैं। और आपको बता दें कि जो भी एसिड बेस रिएक्शन होते हैं, क्या होते हैं? एसिड बेस रिएक्शन होते हैं, उनसे क्या बनते हैं? Salt बनते हैं। Neutralisation reactions between acid and base, between acid and base, यानी कि जब एसिड और बेस आपस में रिएक्शन करते हैं तो Salt बनाते हैं। अब ध्यान दो, अब एग्जाम्पल्स देखते हैं कि क्या होते हैं Salt. जैसे एग्जाम्पल्स यहाँ से शुरू कर देते हैं मैं एग्जाम्पल, तो जैसे आपका है एन ए सी एल, क्या है? N A C L, N A E L एक, एन ए सी एल एक Salt है और एन ए सी एल किस, अ, एसिड से और किस बेस के कॉम्बिनेशन से बनता है उसको जरा ध्यान से देखिए। एन ए ओ एच एक बेस है और एच सी एल एक एसिड है। जब एन ए सी एल, अ, बनता है तो एच सी एल और एन ए ओ एच का रिएक्शन होता है, यहाँ से बन जाता है एच टू ओ। क्या बन जाता है? एच टू ओ। बचता क्या है? एन ए सी एल। क्या बचता है? एन ए सी एल। यहाँ से एन ए बचा और यहाँ से क्या बचा? सी एल। बन गया क्या? N A C L H two O. जब भी Salt का रिएक्शन होता है, क्या एसिड और बेस का रिएक्शन होता है, तो Salt और वाटर बनते हैं। क्या बनते हैं? Salt और वाटर बनते हैं। कुछ और एग्जाम्पल के बारे में हम डिस्कस करते हैं, जैसे और कौन से Salt है, जैसे के सी एल। क्या के सी एल एक अलग Salt है। उसके बाद हम के एन ओ थ्री, के एन ओ थ्री एक Salt है। उसके बाद C H three C O O N A, C H three C O O N A, ये एक Salt है। नेक्स्ट जैसे N H four C L, क्या N H four C L, N A H C O three, N A N A two C O three, C U S O four, copper sulphate बोलते हैं सी यू एस ओ फोर को कॉपर सल्फेट। उसके बाद zinc sulphate, Z N S O four, zinc sulphate, C A C A P B, क्या पी ओ फोर का whole twice, C A C O three. हम ढेर सारे Salt को इसलिए बता दे रहे हैं कि कभी भी आपको जो है एग्जाम्पल्स भूले ना। Calcium carbonate K two S O four, यहाँ पर ढेर सारे एग्जाम्पल हो गए Salt के। अब हम आपको बताएंगे कि Salt क्या होते हैं, एसिडिक होते हैं, बेसिक होते हैं या न्यूट्रल होते हैं। आप ध्यान दीजिए, Salt में भी एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल क्या होते हैं। Salt में भी, Salt में भी एसिडिक या Salt एसिडिक भी होते हैं और बेसिक भी होते हैं। क्या होते हैं? बेसिक भी होते हैं और क्या होते हैं? न्यूट्रल भी होते हैं। यानी Salt में भी एसिडिक, बेसिक और Neutral Salt तीनों तरीके के होते हैं, एसिडिक भी होते हैं Salt, Basic Salt भी होते हैं और Neutral Salt भी होते हैं। अब कैसे Acidic Salt बनते हैं, कैसे Basic Salt बनते हैं और कैसे Neutral Salt बनते हैं, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। जो सबसे पहले है, हम आपको Neutral Salt के बारे में बताते हैं। जो पहला प्रकार है, सबसे पहला क्या होता है? Neutral Salt. क्या है? Neutral Salt. Neutral Salt. उसके बाद कौन से Salt आते हैं? उसके बाद आपके आते हैं Acidic Salt. क्या होते हैं? Acidic Salt. उसके बाद आपके आते हैं Basic Salt. क्या होते हैं? Basic Salt. तीन तरह के हमारे Salt होते हैं, Acidic Salt, Basic Salt और Neutral Salt. अब आपको हम बता दें कि कैसे जो है Neutral Salt बनते हैं, कैसे Acidic Salt बनते हैं, कैसे Basic Salt बनते हैं, इन तीनों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जो हमारा होता है Neutral Salt होता है, तो आप हेडिंग डाल देंगे पहले Neutral Salt. क्या डालेंगे? Neutral Salt. Neutral Salt को अच्छे तरीके से समझिए कि Neutral Salt बनते कैसे हैं। जो पहला एग्जाम्पल है Neutral Salt, जब एक स्ट्रॉन्ग एसिड, क्या स्ट्रॉन्ग एसिड किसके साथ रिएक्शन करता है? स्ट्रॉन्ग बेस के साथ रिएक्शन करता है, तो जो Salt बनता है उसको हम बोलते हैं neutral salt. Strong acid, strong S A का मतलब होता है स्ट्रॉन्ग एसिड, एस बी का मतलब होता है strong base. Strong acid strong base के साथ रिएक्शन करेगा तो जो Salt बनेगा इसको बोलते हैं Neutral Salt. क्या बोलते हैं? Neutral Salt प्लस वाटर बनेगा।
अब स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस, दूसरी चीज़ अभी हम इसको एग्जाम्पल देके एक्सप्लेन करेंगे, पहले हम बता दे रहे हैं कैसे बनते हैं। दूसरे जो होते हैं Acidic Salt, क्या होते हैं? Acidic salt. Acidic salt को समझते हैं। Acidic Salt में जैसे यहाँ पर होता क्या है कि स्ट्रॉन्ग एसिड, एसिड जो होता है स्ट्रॉन्ग होता है और प्लस जो बेस होता है वो वीक बेस होता है। क्या होता है? वीक बेस होता है। तो जो Salt बनता है वो क्या बनता है? एसिडिक। क्या बनता है? एसिडिक। प्लस एच टू ओ तो बनेगा ही। एसिड स्ट्रांग है इसलिए Salt क्या बना? एसिडिक। ध्यान दीजिए, यहीं से कॉन्सेप्ट क्लियर होता है। एसिड स्ट्रांग है इसलिए Salt जो बना Acidic Salt बना। अब इसी तरह जो तीसरा आपका बेसिक होता है जस्ट उसी तरह से होता है। जैसे अगर यहाँ पर जो है तीसरा जो टाइप्स है वो होता है आपका Basic Salt. क्या होता है? Basic salt. अब हम आपको बताएं कि जैसे स्ट्रॉन्ग बेस है, क्या है? स्ट्रॉन्ग बेस है, वीक एसिड है। क्या है? स्ट्रॉन्ग बेस, बेस हमारा स्ट्रॉन्ग होगा, एसिड हमारा क्या होगा? वीक होगा। अगर इस तरीके से हमारा जो Salt बनेगा, Salt बनेगा Salt प्लस वाटर। यहाँ पर होता क्या है? स्ट्रॉन्ग बेस जब स्ट्रॉन्ग रहेगा तो Salt हमारा बेसिक बनेगा। जब बेस स्ट्रॉन्ग है तो Salt क्या बनेगा? बेसिक बनेगा। जाहिर सी बात है, अगर जो बेस स्ट्रॉन्ग है तो Basic Salt, एसिड स्ट्रॉन्ग है तो Acidic Salt. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, ये बन गया Basic Salt. अब आपके दिमाग में एक बात आ रहा होगा कि अगर स्ट्रॉन्ग एसिड था और स्ट्रॉन्ग बेस था तो जो Salt बना वो क्या बना? न्यूट्रल बना। और उसके बाद जो स्ट्रॉन्ग एसिड था और वीक बेस था, एसिड स्ट्रॉन्ग था तो Acidic Salt बना, और जो स्ट्रॉन्ग बेस था वीक एसिड था तो Basic Salt बना। अब अगर दोनों वीक वीक हो जाए तब क्या होगा? चौथा प्रकार जो होता है, अगर वीक एसिड हो जाए प्लस वीक बेस हो जाए, क्या हो जाए? वीक बेस हो जाए, वीक एसिड हो जाए, तो जो हमारा Salt बनेगा तो कैसा Salt बनेगा? ये देखिए यहाँ पर हमने लाइन दे दिया है। जब दोनों वीक वीक हो जाएंगे तो Salt इस बात पर डिपेंड करता है किसका पीएच अच्छा है। अगर जो है बेसिक वाले का पीएच क्या होगा, जैसे पीएच स्केल है, आपको पीएच हमने बताया होगा, यहाँ से देखिए, अगर जो बेसिक है, बेसिक का जो एसिडिक का पीएच होता है वो क्या होता है? सेवन से कम होता है, और बेस का पीएच क्या होता है? सेवन से ज़्यादा होता है। और अगर बेस वाला जो होता है उसका पीएच इधर चौदह के आसपास है और एसिड वाले का पीएच क्या है? सेवन के आसपास है। देखिए तो इसका मतलब है कि स्ट्रॉन्ग बेस है, यानी कि ये Salt क्या बन जाएगा? बेसिक बन जाएगा।
वीक वीक इस तरीके से देखिए, अगर जब वीक वीक दोनों होते हैं, यहाँ पर हमने बताया कि अगर एसिड वीक है और बेस स्ट्रांग है, लेकिन अगर दोनों वीक वीक रहते हैं तब क्या होता है, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। अगर दोनों वीक वीक रहते हैं तो हो सकता है ये बेस वाले का पीएच यहाँ कहीं हो, एसिड वाले का भी यहीं कहीं बीच में हो, तो इस पे डिपेंड करता है कि किसका पीएच ज़्यादा प्रभावी है। अगर बेसिक का पीएच ज़्यादा प्रभावी होगा तो Basic Salt बनेगा, और एसिडिक का पीएच ज़्यादा प्रभावी होगा तो Acidic Salt बनेगा। क्या बनेगा? Acidic Salt. ये बहुत इंपॉर्टेंट Salt है। अब हम आपको बताने वाले हैं कि जो है इस सभी एसिडिक, बेसिक और Neutral Salt का एग्जाम्पल जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है, एग्जाम्पल देकर समझाएंगे सभी के टाइप्स को। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसको समझाएंगे, उसके बाद बताएंगे pH of salt, family of salt. आज की वीडियो में इतना ही। तो नेक्स्ट वीडियो में हम समझाने वाले हैं जो हम बताएं एसिडिक, बेसिक, Neutral Salt, इस सभी Salt को हम बना के और इसका जितने भी एग्जाम्पल आपके एग्जाम में आने वाले हैं जो है सबके सब हम आपको कराएंगे। तो आज के लिए इतना ही। डियर स्टूडेंट, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर करो। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो ताकि हर स्टेप बाय स्टेप वीडियो आपको मिलती रहे। आज के लिए ये इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।